नमस्कार में उप्रिया, आज है दस सितंबर चले जानते हैं बिहार की 25 बड़ी खबरों को बिहार में COVID-19 प्रभावतों की संख्या पहुची एक लाख बावन हजार के पार बिहार में COVID-19 प्रभावतों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है स्वास्तिविभाग की तरफ से साचो की गई जानकारी के नुस्तार बीते 24 घंटे में कुल मिलाकर 1498 नए मरीजों की पुष्टी की गई है जिसके बाद बिहार में प्रभावितों की संख्या एक लाख 52,192 पर पहुच गई है जमुई में 24, जहानबाद में 32, कैवुड में 11, कटिहार में 27, खगडिया में 3, किशन गंज में 52, मध्यपूरा में 47, मधुबणी में 24, मुंगेर में 20, मुजफरपुर में 68, नालंदा में 61, नवादा में 15, पटना में 203, पुर्णिया में 55, रोहतास में 36, सहरसा में 11, सम जमुदा में 24, सुपॉल में 41, वैशाली में 17, बस्चिन चबारण में 43, वहीं दूसरी तरफ ठीक होने वाले मरीजों की संख्या भी लगातार पढ़ती जारी है, स्वास्तेव भाग की तरफ से साज हो की गई जयानकारी के नुसार, कुल मिलाकर 1,35,791 मरीज ठीक हो चुक सेवं परिवार का लियान राज्यमंत्री अश्विनी कुमार चौबे ने वीडियो कॉन्फरेंसिंग के माध्यम से वारानसी बकसर भागलपूर के लिए कॉर्पोरेट सोशल रिस्पोंसिबिलिटी के तहत उपलब्ध एक लाग के माध्यम से जाज के लिए व्यवस्ता के शुभारम करने की बात गई है वाय उन्होंने नाशनल डिजिटल हेल्थ मिशन की समीक्षा बैठक भी किये जिसमें बिहार में संभावनाव पर चर्चा की गई है राज़त के सीनियर लीडर रगुवंश प्रसाद सिंग की तब्यत हुई खराब राज़त के सीनियर लीडर रगुवंश प्रसाद सिंग की तब्यत एक बार फिर से खराब हो गई है जिसके बाद उन्हें बीते दिन दिल्ली एम्स के ICU में भरती करवाए गया है आपको बता दे पिछले कई दिनों से रगुवंश सिंग का वही पर इलाज करवाय जा रहा है जहाँ पर उनसे मिलने के लिए कई नेता भी पहुँच चुके हैं आपको बता दे रगुवंश प्रसाद सिंग कुछ महीने पहले COVID-19 प्रभावित हो गये थे उनका इलाज पट्टा एम्स में चल रहा था मुख्य मंत्री नितिश कुमार के बाद प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी आगामे विधान सवाचुनाव से पहले बिहार के किसान मतस्य पालकों को बड़ी सौगात देने वाले हैं भाजपा के प्रधेश रध्यक्स डॉक्टर संजे जैसवाल ने इस बात की जानकारी देते वे बताया है कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जल्धी बिहार के 294 करोड की विभिन योजनाओं का शिला नियास करने वाले हैं उन्होंने बताये कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी 10 सेतंबर यानि की आज 294 करोर की अलग-अलग योजनाओं की सौगात दे सकते हैं जिसमें नाकेवर ग्रामीन अर्थिववस्था को मजबूती मिलेगी बलकि बिहार जैसे क्रिशी प्रधान राजु की आत निर्भरता भी बढ़ेगी नितीश कुमार ने प्रचास प्रतिशत सस्ती जमीन देने का किया ऐलान मुख्यमंत्री नितीश कुमार ने आत निर्भर मुहीम को आगे बढ़ाने के तहट अब फ्राक्टरी लगाने वालों को 50% सस्ती जमीन देने का आश्वासन दिया है आगामे विधान सवाचुनाव से पहले ही नितीश कुमार के तरफ से जनता को लुभाने के लिए एक और बड़ा फैस्ता लिया गया है जिसके तहट और दोगी की छेतर से जुड़े लोगों को फायदा मिलने के उमीद जुताई जा रही है बीते दिन हुई राजय क्याबिनेट की बैठक में विशेश भूमी आवंटेड एवब निती को मंजूरी दे दी गई है इस निती के तहट उद्यों के लिए वियाधा की जमीन पर 50% अधिक्तम छूट मिलेगी मुख्यमंत्री नितीश कुमार ने उद्यों की जमीन की कीवत निर्धारन के फॉर्मूले में बदलाफ किया है बिहार में प्लाजमा थेरिपी के आई सकरात्मक परिनाम बिहार में प्लाजमा थेरेपी के इलाज करवाने के बाद सकरात्म परिणाम निकल कर सामने आये हैं स्वासेव भाग की तरफ से साचा की गई जानकारी के रुसार प्लाजमा थेरेपी का इस्तमाल करके बिहार के 65% दी COVID-19 संक्रमित मरीज को ठीक किया गया है पर टाइमस में अब तक 260 लोगों ने प्लाजमा दान किया था जिसमें से प्लाजमा के माधिम से 170 संक्रमित मरीज का इलाज किया गया था जिसमें से 110 मरीज स्वस्त हो चुके हैं जो कुल मरीजों का 65% दी है एरपोर्ट अथारिटी ऑफ इंडिया ने ट्वीट करके इस बात की जानकारी दी है जारी किया के ट्वीट के अनुसारी हलिखा गया है कि दरभंगा हवाई अड़े में जल्द ही नागरिक ओडैन मुहीम की शुरुआत होने वाली है चेत्रिय कनेक्टिविटी योजना के दहत मिनिस्ट्री ऑफ सिविल अवियेशन और एरपोर्ट अथॉलिटी ऑफ इंडिया ने दरभंगा के अन्या हवाई अड़ो को हवाई संपर्क प्रदान करने के लिए बिहार सरकार के साथ हाथ मिला लिया है अचार बेचरे पर समाज के भहिशकार को बरदाश कर चुकी किसान चाची से मुलाकात करेंगे जेपी नडड़ा मुझाफर पुर जुले के आनदपुर गाउं के 65 वर्षिय किसान चाची है जो की महिला क्रिशक में होती है जिन्हों ने अपनी लगन से ना सिर्फ अपने वलकी हजारों महिलाओं का जीवन बदल दिया है आज मंजर ऐसा है कि 12 सितंबर को खुद भाजपा के राश्ट्री अध्यक्ष जेपी नडड़ा उनके घर जाकर उन से मुलाकात करने वाले है हाला कि किसान चाची ने सफलता का यह मुकाम रातो रात हासिल ही किया था उन्होंने इसके लिए काफी संघर्ष किया था जब उन्होंने अपनी खेती करने शुरू की और जब अचार बनाने का काम शुरू किया तो समाज ने भी उनका खूब बहिश्कार किया था आज बिहारी पैचान में सरकारी नौकरी छोड़कर अपने सपनों की पीछे गई छवी पांडे की बात करेंगे सरकारी नौकरी बरतमान समय में हर किसी का सपना होता है मगर सरकारी नौकरी को छोड़कर अपने सपनों को पूरा करने की हिमत किसी किसी में होती है इसी का प्रमाण पेश किया है चवी पांडे ने चवी पांडे बिहार की रहने वाली है उन्होंने टीवी की दुनिया में अपने साथ-साथ पुरे बिहार का नाम रोशन किया है चवी पांडे राजधानी पत्ता के मगद महिला कॉलेज की ग्राजवेशन की छात्रा रह चु ये है आश्र की बंधन सिलसिला प्यार का और काल भैरव रहस्य में बतोर लीड अभिनेत्री के रूप में फिलहाल काम कर रही है राज़त नेता अब्दुलबारी सिद्धी की आए कोबर्ट नाइटीन की चपेट में आगामे विधान सवाचुनाव से पहले राज़त की परिशानी बढ़ती नजर आ रही है वही सबसे दमदार अल्प संख्यंग्रेता अब्दुलबारी सिद्धी की खुद भी अब COVID-19 की चपेट में आगे इसकी जानकारी उन्होंने खुद साजा की है पटना एम्स में COVID-19 वैक्सीन ट्राइल का पहला चरण हुआ है सफल बिहार में COVID-19 के बे लगाम बढ़ रहे मामलों को देखते वे पटाइम से बीते दिन बड़ी खुश ख़बरी सामने आई है मिली जानकारी के रुसार पटना एम्स में पहले चरण का COVID-19 वैक्सीन का पहला ट्राइल पूरा कर लिया गया है पटना के 44 लोगों के साथ पूरे बिहार के 350 लोगों पर किये गया वैक्सीन ट्राइल के बाद अब इसके दूसरे चरण में 50 लोगों के रजिस्ट्रेशन की प्रक्रियाज शुरू कर दी गई है हाला कि पहले चरण में किसी पर भी कोई साइड एफेक्ट सामने नहीं आया है इसके साथ ही उनके रिपोर्ट को केंद्रिया स्वास्तमंत्राले को भेज दिया गया है वहीं दूसरे चरण के लिए च्छुक लोग 9471408832 पर कॉल करके इस परिक्षन में भाग ले सकते हैं यूपी से बिहार आने में अब यात्रियों को होगी सहूलियत अब यूपी से बिहार आने जाने में यात्रियों को काफी सहूलियत होने वाली है क्योंकि पूर्वी परिमंडल कॉलकता के रेल संग्रक्षा आयुक्त ने दानपूर मंडल के दिलदार नगर तारिग घाट विद्यूतिकृत रेल खंड पर ट्रेनों का परेचालन इलेक्ट्रिक इंजन से करने के अनुमती प्रदान कर दी है बेरोजगारी के खिलाफ तेजस्वी आदव ने रापरी देवी और तेश प्रताप यादव के साथ मिलकर जलाई लाल थे बिहार विधान सबाचुनाफ को लेकर तेजस्वी आदव ने बेरोजगारी को सबसे बड़ा मुद्दा बनाया हुए और यही कारण है कि बीते दिन उन्हों ने सभी बिहारवासियों से बेरोजगारी के मुद्देव और साथी सभी छेत्र को नीजी करन करने के खिलाफ नौ बजे नौ मिनट के लिए सबसे लाटेन दीपक्या मुम्बती जलाने का आवाहन क्या था तेजस्वी आदव के समान का जबरदस जन्च समर्थन मिला है इसके तहट तेजस्वी आदव खुद भी अपनी माराबरी देवी के साथ उनके आवास पर सारी लाइट बंद कर लाटेन जलाते देखी गये थे इस मौकी परते जस्वी आदव ने कहा कि पुरिदेश का नौजवान बेरोजगारी के कारण परिशान है बेरोजगारों का केंद्र सरकार ने बिहार को बना दिया है पटना से दिल्ली तक के लिए बस सेवा आज से होगी शुरू दिल्ली के लिए बस सेवा के शुरुआत आज से होने वाली है बिहार राज्य पत्थ परिवान निगम ने दिल्ली के लिए दो बसों को खोलने का फैसला सुनाया है दिल्ली के रिए दो तरह की बसों का परिचालन होगा जिसमें सीटर और स्लीपर दोनों बसे मौझूद होगी सीटर सुभए 11 बजे और स्लीपर बस एक बजे खोली जाएंगी सीटर बस का किराया 1650 रुपे वहीं स्लीपर में 900 रुपे हैगा दिल्ली जाने बाले बसे मुझदफरपुर गोपाल गंज होते वे गोरखपुर से आगरा लखनाओ होते वे दिल्ली जाएगी 20 घंटे में आसानी सी यात्री दिल्ली पहुँच जाएंगे वहीं सभी यात्रियों से ओन्नाइन बुकिंग करवाने का आग रह किया गया सिर्फ दिल्ली ही नहीं बलकि जहारखंड और नेपाल के लिए जल्द बसकी सेवाज शुरू की जाएगी मुख्यमत्री नितीश कुमार से मिलने नहीं पहुचे ये तेजस्वी आदव सड़क का शुरू नितीश कुमार को घंटों इंतजार करवा कर तेजस्वी आदव उनसे मिलने नहीं पहुचे मुख्यमत्री नितीश कुमार की तरफ से आयोजे तेक बैठक के दोरान तेजस्वी आदव का करीब 45 मिनट तक उन्होंने इंतजार किया बैठेक में शामिल होने नहीं पहुँचे जिसके बाद मुख्यमंद्री नितीश कुमार मुख्य सचिवाले के कायाले से निकल कर अपने आवास लोट के आपको बता दे राज्य सूचना आयो की नियुकती के लिए बीते दिन यह बैठेक बुलाई गई थी सड़क का शुलन्यास करने पहुचे भाजपा वधायक को जहिलनी पड़ी लोगों की फजीहत कहने को बिहार सरकार लोगों के हित में खूब सारे काम करते आई है मगर जमीनी स्तर पर बिहार की जनता सरकार के काम से कुछ खास संतुष्ट नजर नहीं आ रही है जिक्रमें बीते दिन एक बार फिर से जनता के बीच पहुचे भाजपा के नगर वधायक संजे सरावगी को जनता ने गो बाक नारे का सामना करना पड़ा आपको बता दे सड़क का शुलन्यास करने संजे सारावगी पहुचे थे उस सड़क का शिलन्यास विगत लोग सभा एवं विधान सभा के चुनाफ में भाजपा के सांसाद और वधाय की तरफ से किया जा चुका था परन्तु चुनाफ जीतने के बाद आज तक इस सड़क का निर्बान नहीं करवाए गया बार बार शिलन्यास किया जाने को लेकर स्थान ये लोग नाराज नजर आए उद्योग लगाने की सूची में बिहार लुड का 26 वे स्थान पर इस ओफ डूइंग बिजनेस में बिहार को 26 वे स्थान दिया गया है बिहार पिशली बार 18 वे स्थान पर था और अब इस बार अपने परफॉर्मस की कारण 26 वे स्थान पर लुडग गया है आपको बता दे इस ओफ डूइंग बिजनेस का अर्थ है कि देश में कारोबारीयों को कितनी आसानी होती है यानि कि किसी भी देश में कारोबार शुरू करने और उसे विक्सित करने के लिए माहौल कितना अनुकूल है जिसमें विहार का परफॉर्मस निराश्वा जनक रहा है बीते दिन राज़त नेता भोला रॉय के साथ सैक्डो कारेकरता ने दिया सामोहिक स्थिफा राज़त सुप्रीमो लारुप्रसाद यादव के लिए राखोपुर की सीठ छोड़े वाले पार्ठी के कद्दावार नेता रह चुके पुर्व मंत्री उदेनारायन राय और भोला रॉय ने राज़त को स्तीफा दे दिया है इसके साथ ही राज़त के पुर्व जुराध्यक्ष पंच्रीलाल रॉय सहित कई लोगों ने भी राज़त को छोड़ दिया है राज़त से सामुए कि सिफे की घोशना बुधवार को शहर के पोखरा मोहला स्थित श्री रॉय के आवासिये परिसर से आयोजित राज़त समर्थकों की सभा में लोगों से राय मश्वरा के बात की गई मौके पर श्री राय ने जदियों में जाने का संकेत भी देते वे कहा है कि संबंध में श्री शनेत्रत्व से बात चीछ चल रही है बिहार क्रांती वर्शवर महासमेलन में कॉंग्रस में बिहार में सत्ता परिवर्तन को बतायता है बिहार क्रांती वर्शु और महासंभेलन में बीटे दिन कॉंग्रस ने सरकार पर एक के बाद एक आरोप लगाए जिसके तेहत कॉंग्रस के वरिश नेता पुर्वमंत्री प्रमोतिवारी ने आरोप लगाए कि कोरोना के महाल में बिहार के लोगों ने काफी परेशानी जहली है दूसरे राज़ अपने लोगों को बुलाने के लिए गाड़िया भेज रहे थे तब बिहार में उन्हें आने से रोका जा रहा था मोदी सरकार ने भागलपूर वासियों को दी बड़ी सौगात आगा में विधान सबाचुनाब को ध्यान में लखते वए केंदरिय सरकार के तरफ से भागलपूर वासियों को भीते दिन बड़ी सौगात दी गई है जिसके तेट केंद्रिय सरक परिवान और राजमार्ग मंतुराले की तरफ से 971 परोली धनराशी बिहार में एनेच असी मुंगेर भागलपूर तिरुपती कहल गाओं मिर्जा चौकी तक 120 किलोमीटर सीमिंट कंक्रीट मार्ग बनाने के लिए स्विक्रित कर दिया गया है आव अधिकार पाठी प्रमुख पपु यादव ने मुख्यमद्री नितीश कुमार को बीते दिन निश्राने पर लिया है जिसके तहत उन्होंने बिहार को गरीबी में 26 वे स्थान और भूख में 25 वे स्थान पर पहुचाने की बात कही है जिसके तहत उन्होंने बेरोजगारी और सिक्षा में बिहार सबसे निश्रे पाइदान पर पहुचने का दावा भी किया है बिहार में बेरोजगारी को 46 प्रतिशत से उपर पहुचा दिया है हाला कि आपदा के समय घरों में नहीं निकलने वाले अपनी पीठ सब थपा रहे हैं अपने मूमिया मिठ्धू बनने के आवाहन के बाद पटना के 10 सरकुलर रोट सित्राबरी आवास पर लाटे इंजुला कर बेरोजगारी और नीजी करन के खिलाफ विरोध किया गया इस मौके पर तेजस्वी आदव ने सरकार को भी निश्राने पढ़ लिया है जिसके तहत 9 बजे 9 मिनट के कारिक्रिम के ब बात कही थी लेकिन रोजगार नहीं मिला सरकार जवाब दे कि 2 करोर रोजगार कहा है बोजपुरी आक्टरस अक्षरा सिंग ने कंगना रोनौत को लेकर दी अपनी प्रतिक्रिया महराश्च्र सरकार और कंगना रोनौत के बीज़वारी जद्व जहत के बाद बीते दिन पर्थक और उनके खिलाफ आवाज उठाने वाले दोनों की लंबी कतार देखने को मिली वहीं कंगना रोनौत को लेकर बोजपुरी आक्टरस अक्षरा सिंग ने अपनी प्रतिक्रिया जाहिर की है जिसके तहत उन्होंने कंगना रोनौत को सपोर्ट किया है अक्षरा सिंग पर यूजर का एक्सपिरेंस बहतर होता है हाला कि कई बार यूजर को आटो प्ले फीचर पसंद नहीं आता और इसके कुछ नुकसान भी है हाला कि अब आटो प्ले आफ करना चाहे तो आसान स्टेप्स को फॉलो करके ऐसा किया जा सकता है जिसके तहट सबसे पहले पेज के टॉप राइट में देखने वाले डॉप राउन मेन्यू पर जाएं इसके बाद सेटिंग्स और प्राइवसी पर क्लिक करें इसके साथ ही इसमें सेटिंग्स सेलेक्ट करें इसके बाद लेफ्ट हैंड मेन्यू से वीडियो पर क्लिक करें जिसके तहत युवराद सिंग ने बिसी सी आई अध्यक्ष सौरब गांगुली को पत्र भी जारी कर दिया है जिसके तहत युवराद सिंग ने पंजाब क्रिकेट संग के अनुरोध पर वापसी करने का फैसला लिया है विश्रु कब 2011 के प्लेयर ऑफ दे टूर्णाम इंट रह चुके युवराद सिंग ने पिछले साल जून में क्रिकेट के सभी प्रारूपों से सन्याज लेने की घोशना की थी मिली जानकारी के नुसार युवराद सिंग ने कहा कि शुरू में इस पेशकर्ष को स्विकार करने के बारे में घरेलू क्रिकेट खेलना बंद कर चुका था हाला कि मैं दुनिया भर में अन्य घरेलू फ्रेंचाइजीज लीग में खेलना जारी रखना चाहता था तो मैं वापस मैदान में लोट मैं अनुमती BCCI को देनी चाहिए या नहीं अपने जवाब हमें कमेंट करके ज़रूर बताए इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही अगर आपे वीडियो हमारा यूट्यूब पर देख रहे तुमारे चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन दबाना ना भूले और जादा श्रेयर करें धन्यवाद